Hello student, मैं दीक्षा, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। MPPSC Mains 2022 के ये क्वेश्चन पेपर श्रृंखला चलाई जा रही है, जिसके अंतर्गत ये अभी तक हमने GS paper first, GS paper second, third और फोर्थ को कंप्लीट किया गया है। जो कि ये क्वेश्चन पेपर है वह जो मेंस के एग्जाम है वह 8 जनवरी से 13 जनवरी तक संपन्न होंगे, जिसमें अभी तक हमने 8 जनवरी को जीएस पेपर फर्स्ट, 9 जनवरी को जीएस पेपर सेकंड, 10 जनवरी को जीएस पेपर थर्ड और 11 जनवरी को जीएस पेपर फोर्थ को कंप्लीट कराया। इसी तरीके से ये श्रृंखला चलाई हुई थी। आज 12 जनवरी है। 12 जनवरी के अंतर्गत जीएस पेपर के कंप्लीट हो गए हैं, तो इसके अंतर्गत जो सामान्य हिंदी और व्याकरण का पेपर है उसको आज कंप्लीट कराएंगे। चलिए तो इस पेपर के बारे में जानते हैं, इसके पेपर के पैटर्न को देखते हैं, क्योंकि जीएस पेपर फर्स्ट और सेकंड का जो पेपर पैटर्न रहा था उसमें कुछ बदलाव था, क्योंकि फर्स्ट और सेकंड का पैटर्न एक सा था और थर्ड और फोर्थ जो पेपर हुआ था जीएस का वो सेम था। इसके वीडियो आपको इसी की प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले कि इसके जो फिफ्थ पेपर हुआ है सामान्य हिंदी और व्याकरण का, जो कि पांचवा पेपर है, जिसमें नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने हैं, 8 हैं और ये समय 3 घंटे का है और पूर्णांक 200 नंबर का है इसका है। चलिए तो देखते हैं सबसे पहले कि किस तरीके के इसमें क्वेश्चन पूछे गए हैं, जिसमें इसमें पहला प्रश्न जो आया हुआ है वो 25 लघु उत्तरीय क्वेश्चन है, जिसमें प्रत्येक प्रश्न जो है वह 20 से 25 शब्दों का है और प्रत्येक 3 अंक का है। चलिए तो शुरू करते हैं प्रश्नों की श्रृंखला को, जिसमें पहला प्रश्न आया हुआ है कि अव्ययीभाव समास को परिभाषित कीजिए। दूसरा आता है कि संधि किसे कहते हैं और स्वर संधि के भेद लिखिए। तीसरा आता है कि मानक भाषा से आप क्या अभिप्राय है। और फिर चौथा क्वेश्चन पूछा गया है संधि और समास में मुख्य अंतर बताइए। फिफ्थ क्वेश्चन पूछा गया है कि पल्लवन को परिभाषित कीजिए। फिर आपका इसके अंतर्गत सिक्स क्वेश्चन आया हुआ है कि उत्कृष्ट संक्षेपण के गुण बताइए। सेवेंथ क्वेश्चन आया हुआ है कि श्लेष अलंकार को स्पष्ट कीजिए। एट बार नंबर पूछा गया है कि उपमा अलंकार को परिभाषित कीजिए। 9 नंबर आया हुआ है कि व्यंजन संधि किसे कहते हैं। 10वां जो नंबर है वह वृद्धि संधि का लक्षण बताइए। जो 11वां क्वेश्चन पूछा गया है कि मुदित महीपति मंदिर आए उक्त पंक्ति में कौन सा अलंकार है, तो इसमें आपको अलंकार बताना है। फिर आपका फिर 12 नंबर का इसमें क्वेश्चन पूछा गया है कि अध जल गगरी छलकत जाए लोकोक्ति का आशय स्पष्ट करते हुए वाक्य में प्रयोग कीजिए। इसमें वाक्य प्रयोग करना है। आपका 13 नंबर का जो क्वेश्चन आया हुआ है वह पर्यायवाची शब्द की डेफिनेशन को पूछा गया है कि पर्यायवाची शब्द किसे कहते हैं। फिर 14 नंबर का क्वेश्चन पूछा गया है कि तद्भव शब्द किसे कहते हैं। 15 नंबर के क्वेश्चन में पूछा गया है कि वाक्य में पूर्ण विराम का प्रयोग कब किया जाता है। 16 नंबर का क्वेश्चन पूछा गया है कि सामासिक शब्द का अर्थ स्पष्ट कीजिए। 17 नंबर के क्वेश्चन में पूछा गया है कि निम्नलिखित की संधि की ज्ञात कीजिए कि प्रा प्लस उत्साह अन्य प्लस उक्ति, तो इसकी आपको संधि बतानी है। फिर 18 नंबर का क्वेश्चन आता है विसर्ग संधि किसे कहते हैं, विसर्ग संधि। फिर 15 जो 19 नंबर का क्वेश्चन आया है उसमें पूछा गया है कि अनेक शब्दों के एक शब्द लिखिए, जिसमें पहला पूछा गया है कि जो पहले कभी नहीं हुआ हो, दूसरा पूछा गया है कि जिसका शत्रु जन्म तक जन्मा तक ना हो। तो इसके बारे में आपको अनेक शब्दों के एक शब्द देने हैं, के उत्तर देने हैं। फिर आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, संक्षेपण किसे कहते हैं, ये ट्वेंटी वन नंबर का क्वेश्चन पूछा गया है कि योजक चिन्ह का प्रयोग कब और कहाँ किया जाता है। ट्वेंटी टू नंबर का क्वेश्चन आता है कि जो आपका तत्सम शब्द किसे है कहते हैं और उसके उदाहरण दीजिए। और ट्वेंटी थ्री नंबर का क्वेश्चन आता है कि असुर के दो पर्यायवाची शब्द लिखिए। फिर आपके ट्वेंटी फोर नंबर का क्वेश्चन जो है वह पूछा गया है कि उपमा अलंकार के अंगों के नाम लिखिए। ट्वेंटी फाइव नंबर का पूछा गया है कि बीती विभावरी जागरी अंबर पनघट में डुबो रही तारा घट ऊषा नागरी, उपयुक्त पंक्तियों में कौन सा अलंकार है, इसमें आपको अलंकार बताना है। यहाँ पर ये प्रश्न पहला था। प्रश्न पहले के अंतर्गत इसमें 25 नंबर आए, जो कि 15 से 20 शब्दों में आपको इसका उत्तर देना था और ये प्रत्येक तीन अंक के रहे। चलिए तो अब इसके अंतर्गत जो सेकंड क्वेश्चन आता है जिसमें प्रश्न अलंकारों से संबंधित है, जिसमें अलंग शब्द जिसमें अलंकार से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे गए हैं। पहला आता है इसमें कि अनुप्रास और यमक अलंकार में क्या अंतर है। दूसरा क्वेश्चन पूछा गया है कि कल कानन कुंडल मोर पखा उरपई बनमान विराजती है, उक्त पंक्ति में कौन सा अलंकार है, इसमें आपको बताना है। फिर आपका जो क्वेश्चन आया हुआ है कि माया माया महाठगनी हम जाने, त्रिगुण फांस लिए कर डोले, बोले मधुर वाणी, उपयुक्त पंक्तियों में कौन सा अलंकार है। फिर आपका ट्वेंटी फोर्थ नंबर का इसमें क्वेश्चन पूछा गया है कि तीन बेर खाती थी वे तीन बेर खाती हैं, में कौन सा अलंकार है। फिर आपका नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि अलग यमक अलंकार के उदाहरण देकर स्पष्ट कीजिए। फिर आपके अंतर आपको फिर बाद में प्रश्न अलंकारों से संबंधित, अर्थालंकार से संबंधित है, जैसे पहला पूछा गया है कि रूपक अलंकार की परिभाषा दीजिए। फिर दूसरा क्वेश्चन आता है कि नवल सुंदर श्याम शरीर की सजल नीरद सी कल कांति थी, पंक्तियों में कौन सा अलंकार है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि जिसमें उपमा के चारों अंग मौजूद हों उसे क्या कहते हैं। फिर इसके अंतर्गत नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि फूले का सकल महिछाई जनु बरसा ऋतु प्रकट बुढ़ाई, पंक्तियों में कौन सा अलंकार है। फिर आपका नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि मैया मैं तो चंद खिलौना ले हूं में कौन सा अलंकार आता है। अब आता है आपका थर्ड क्वेश्चन, जिसमें थर्ड क्वेश्चन में आपको वाक्यों का हिंदी से अंग्रेजी और हिंदी से अंग्रेजी से हिंदी में आपको इसका अनुवाद करना है, जिसमें प्रश्न चार आएंगे और ये पांच अंकों के रहेंगे। पहला क्वेश्चन पूछा गया है कि अंडमान और निकोबार द्वीप समूह भारत का राज्य क्षेत्र है, जिसमें आपको हिंदी से अंग्रेजी में इसका ट्रांसलेशन करना है। फिर आपका नेक्स्ट आता है इसमें कि मामला अभी समीक्षाधीन है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें पूछा गया है कि शांति समझौते पर दोनों पक्षों द्वारा हस्ताक्षर किए गए। फिर तीसरा है कि इसमें पुल नदी के ऊपर है और फिफ्थ है इसमें कि इस कमरे का दरवाजा छोटा है, तो इसका आपका आपको इसमें अनुवाद करना है, इसके संदर्भ में आपको अनुवाद करने हैं। अब आता है वाक्यों का हिंदी से अंग्रेजी और अंग्रेजी से हिंदी में अनुवाद करना है, जिसमें आता है कि अंग्रेजी से हिंदी अनुवाद कीजिए, प्रश्न तीन में दिया गया है।
एक इसके अंतर्गत आता है पहला प्रश्न कि police immediately rushed to the site of the accident. फिर सेकंड आता है कि the invading army sacked the city. फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि the court deserve the judgement the judgement. फिर आता है क्वेश्चन आपका कि they have been playing since morning. फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि my mother has been cooking for an hour. फिर आपका फोर्थ नंबर का क्वेश्चन आता है जिसमें आपको उसमें जो पहले थर्ड नंबर का क्वेश्चन था उसमें पहले मैं हिंदी से इंग्लिश में ट्रांसलेट करना था, फिर इंग्लिश से हिंदी में ट्रांसलेट करना है। फिर आपका फोर्थ नंबर का जो क्वेश्चन है उसमें पूछा गया है कि हिंदी व्याकरण से संबंधित संधि, समास, विराम चिन्ह इत्यादि प्रश्न है और इसमें सभी प्रश्न अनिवार्य हैं जिसमें दो अंकों के प्रश्न हैं और टोटल इसमें टेन क्वेश्चन है। पहला इसके अंतर्गत क्वेश्चन आता है कि उचित शब्द का संधि विच्छेद कीजिए। नेक्स्ट आता है कि महेश्वर के स्वयं संधि का कौन सा भेद है। फिर आता है धनुष टंकार शब्द में कौन सी संधि होगी। फिर आता है समस्त या सामासिक पदों पर अलग अलग क्या करना आ, क्या करना कहलाता है। फिर आता है नेक्स्ट क्वेश्चन कि किस समास में दोनों खंड प्रधान होते हैं। फिर क्वेश्चन आपका पूछा गया है कि दो विपरीतार्थ शब्दों के बीच कौन सा चिन्ह लगाया जाता है। फिर आता है आपका सेवन नंबर का क्वेश्चन जिसमें पूछा गया है कि वाह तुम्हारे क्या कहने, वाक्य में उपयुक्त चिन्ह का प्रयोग करते हुए पुनः लिखिए। फिर आता है नेक्स्ट क्वेश्चन जिसमें पूछा गया है कि किसी वाक्य अवतरण को ज्यों का त्यों उद्धृत करने के लिए प्रयुक्त चिन्ह क्या कहलाता है। फिर नाइन नंबर का क्वेश्चन पूछा गया है कि किन्हीं दो विराम चिन्हों के नाम संकेत लिखिए। और टेन नंबर का इसके अंतर्गत क्वेश्चन पूछा गया है कि यह कहानी जो किसी मजदूर के जीवन से संबंधित है, बड़ी मार्मिक है, इस वाक्य का सही विराम चिन्हों के साथ पुनः लिखिए। इसके अंतर्गत ये आपके टेन क्वेश्चन आते हैं। अब आता है आपका फिफ्थ क्वेश्चन, मतलब फिफ्थ जो क्वेश्चन है उसके अंतर्गत पूछा गया है कि इस प्रश्न में प्रारंभिक व्याकरण शब्दावलियों से संबंधित निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए कहा गया है, जिसमें दो अंकों का है और ये दस क्वेश्चन है। जैसे बस पहला आता है कि वसीयतनामा का अंग्रेजी पारिभाषिक शब्द बताइए, एक्टिंग का हिंदी में पारिभाषिक शब्द करण बताइए, एक आंख से देखना मुहावरे का अर्थ बताइए, जारस शब्द का विलोम शब्द बताइए। फिर आपका आता है फिर नेक्स्ट कि जिसका अर्थ हाथ बहुत तेज चलता हो उसका एक शब्द क्या होगा। बच्चा शब्द का तत्सम शब्द रूप लिखिए, चोर शब्द के दो पर्यायवाची शब्दों को लिखिए, राठिड़ी का मानक रूप लिखें, हाथी के पांव में सबका पांव कहावत का अर्थ बताइए और श्री गणेश का विलोम शब्द बताइए। तो ये आपकी ये फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन है। अब आता है आपका सिक्स नंबर का क्वेश्चन जिसमें चार क्वेश्चन है और ये पांच नंबर के हैं, जिसमें आता है कि एक गद्यांश के आधार पर नीचे दिए गए प्रश्नों के आपको उत्तर देनी है और उत्तर लिखने हैं और इसके शीर्षक और क्रमांक का उल्लेख करना है। जिसमें गद्यांश दिया गया है आपका पहला कि साहित्योन्नति के साधनों में पुस्तकालयों का स्थान अत्यंत महत्वपूर्ण है। इनके द्वारा साहित्य के जीवन की रक्षा, पुष्टि और अभिवृद्धि होती है। पुस्तकालय सभ्यता के इतिहास का जीता जागता गवाह है। इसी के बल पर वर्तमान भारत को अपने अतीत गौरव पर गर्व है। पुस्तकालय भारत के लिए कोई नई वस्तु नहीं है। लिपि के आविष्कारक से आज तक लोग निरंतर पुस्तकों को संग्रह करते आ रहे हैं।
पहले देवालय, फिर विद्यालय, फिर नृपालय इन संग्रहों के प्रमुख स्थान होते थे। इनके अतिरिक्त वृद्धजनों के अपने निजी पुस्तकालय भी होते थे। मुद्रण कला के आविष्कार से पूर्व पुस्तकों का संग्रह करना आजकल की तरह सरल बात ना था। आजकल साधारण स्थिति के पुस्तकालय में जितनी संपत्ति लगती है उतनी उन दिनों कभी-कभी एक पुस्तक की तैयारी में लग जाया करती थी। भारत के पुस्तकालय संसार भर में अपनी सानी नहीं रखते हैं थे। प्राचीन काल से मुगल सम्राटों के समय तक की यही स्थिति रही। चीन, फारस प्रभूत सुदूर स्थित देशों में झुंड के झुंड विद्यानुरागी लंबी यात्राएं करके भारत आए थे। तो ये आपका गद्यांश है, इसके आपको उत्तर देने हैं, जिसमें प्रश्न पहला आता है कि गद्यांश का उचित शीर्षक दीजिए। फिर आता है नेक्स्ट क्वेश्चन कि पुस्तकालयों के कारण भारत को क्या गौरव प्राप्त हुआ। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें पूछा गया है कि पुराने समय में अधिक व्यय क्यों होता था। थर्ड फोर्थ नंबर का क्वेश्चन आता है कि साहित्य की उन्नति का सबसे महत्वपूर्ण साधन क्या है। फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन पूछा गया है कि पहले पुस्तकालय किन किन स्थानों पर हुआ करते थे। फिर आपका इसमें ऑप्शनल में आता है कि आप ये वाला कर सकते हैं जो अभी पढ़ा हुआ है, या फिर ये अभी जो पढ़ रहे हैं वो वाला क्वेश्चन कर सकते हैं। अथवा में रहेगा कि आता है कि संस्कृति और सभ्यता ये दो शब्द होते हैं और उनके अर्थ भी अलग अलग हैं। सभ्यता मनुष्य का वह गुण होता है जिसमें वह अपने बाहरी आप बाहरी तरक्की करता है। संस्कृति वह गुण होता है जिसे वह अपनी भीतरी उन्नति करता है, करुणा, प्रेम, परोपकार सीखता है। आज रेलगाड़ी, मोटर, हवाई जहाज, रेलगाड़ी, मोटर, हवाई जहाज, लंबी चौड़ी सड़कें, लंबी चौड़ी सड़कें, बड़े बड़े मकान और जिस देश में इनकी जितनी ही अधिकता है वह देश में उतना हम उतना ही सभ्य मानते हैं। मगर संस्कृति उन सबसे बड़ी कहीं बारीक चीज़ है। वह मोटर नहीं, मोटर बनाने की कला है। मकान नहीं, मकान बनाने की रुचि है। संस्कृति धन नहीं, गुण है। संस्कृति ठाट बाट नहीं, विनय और विनम्रता है। एक कहावत है कि सभ्यता वह चीज़ है जो हमारे पास है, लेकिन संस्कृति वह गुण है जो हमसे छिपा हुआ है। हमारे पास घर होता है, कपड़े लत्ते होते हैं, जबकि संस्कृति इतने मोटे तौर पर दिखलाई नहीं होती देती। वह बहुत ही सूक्ष्म और महान चीज़ है। वह हमारी हर पसंद आदत में छिपी रहती है। संस्कृति का स्वभाव है कि वह आदान प्रदान से बढ़ती है। आदमी के भीतर काम, क्रोध, लोभ, मद, मोह और मत्सर ये छह विकार प्रकृति के दिए हुए हैं, मगर ये विकार अगर बेरोक छोड़ दिए जाए तो आदमी इतना गिर जाएगा कि उसमें जानवर में कोई भेद नहीं रह जाएगा। इसलिए आदमी इन विकारों पर रोक लगाता है। अब इसमें प्रश्न दिए गए हैं, जिसमें पहला प्रश्न आता है कि सभ्यता से क्या अभिप्राय है, दूसरा आता है कि संस्कृति से क्या अभिप्राय है, तीसरा क्वेश्चन पूछा गया है कि संस्कृति और सभ्यता के रूप किस से भिन्न है। फिर क्वेश्चन पूछा गया है कि संस्कृति का मूल स्वभाव क्या है। फिर आता है क्वेश्चन कि मानव की मानवीयता किस बात से निहित है। तो इसमें आपको इस तरीके के क्वेश्चन देने हैं। अब आता है आपका सेवन नंबर का क्वेश्चन, जिसमें पूछा गया है कि रेखांकित अथवा दी गई पंक्तियों के पल्लवन और भाव पल्लवित कीजिए। अभ्यर्थी जिस प्रश्नों का उत्तर दे रहे हैं उसका स्पष्ट उल्लेख उत्तर के प्रारंभ में अनिवार्यता करें। इसमें दस अंकों का होगा।
जिसमें एक जो प्रश्न होगा वह दस अंकों का होगा। जिस पे आता है पहला कि मुर्दा है, क्वेश्चन आया हुआ है कि मुर्दा है वह देश जहाँ साहित्य नहीं है, या फिर आपको दूसरा क्वेश्चन करना है कि परहित सरस धर्म नहीं भाई, पर पीड़ा सम नहीं अधमाई। इसके अंतर्गत आपको इसके भाव, पल्लवन के भाव पल्लवित करने हैं। तो ये क्वेश्चन आपको एक करना है जिसमें यह दस नंबर का रहेगा। अब आता है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि एट नंबर का है, जिसमें पूछा गया है कि किसी गद्यांश की एक तिहाई शब्दों के संक्षेपण कीजिए। अभ्यर्थी जिस गद्यांश का संक्षेपण कर रहा है उसका स्पष्ट उल्लेख उत्तर के प्रारंभ में अनिवार्यता करें। इसमें दस अंकों का है, जिसके अंतर्गत आता है पहला क्वेश्चन जिसमें पूछा आया है हुआ है कि ऋतुराज बसंत के आगमन से ही शीत का भयंकर प्रकोप भाग जाता है। पतझड़ में पश्चिम पवन ने जीर्ण शीर्ण पत्रों को गिराकर लता कुंजों पेड़ पौधों को स्वच्छ और निर्मल बना दिया। वृक्षों और लताओं के अंग में नूतन पंक्तियों के प्रस्फुटन से यौवन की मादकता छा गई। कनेर, मदार, पाटल इत्यादि पुष्पों की सुगंधि दिग्गंधति में अपनी मादकता का संचार करने लगी। न शीत की कठोरता न ग्रीष्म का ताप, समशीतोष्ण वातावरण में प्रत्येक प्राणी की नस नस में उत्फुल्लता और उमंग की लहरें उठ रही हैं। गेहूं के सुनहरे बालों ने पवन स्पर्श के कारण रुंझुन का संगीत फूट रहा है। पत्तों के अंधेरों पर सोया हुआ संगीत मुखर हो गया है। पलास वन अपनी अरुणिमा में फूला नहीं समाता है। ऋतुराज बसंत के सुशासन और सुव्यवस्था की छटा हर ओर दिखाई पड़ती है। कलियों के यौवन की अंगड़ाई भ्रमरों को आक्रमण दे आमंत्रण दे रही है। बसंत के आगमन के साथ ही जैसे जीर्णता और पुरातन का प्रभाव तिरोहित हो गया है। प्रकृति के कण कण में नहरे जीवन का संचार हो गया है। आम्र मंजरियों की भीनी गंध और लोक कोयल की पंचम आलाप, भ्रमरों की गुंजन और कलियों का चटक, वनों के उद्यानों के अंगों में शोभा का संचार, सब ऐसा लगता है जैसे जीवन में सुख ही सत्य है। आनंद के एक क्षण का मूल्य पूरे जीवन को अर्पित करके भी नहीं चुकाया जा सकता। प्रकृति ने बसंत के आगमन पर अपने रूप को इतना संवारा है कि अलग अलग को सजाया और रचा है। उसकी शोभा का वर्णन असंभव है, उसकी उपमा नहीं दी जा सकती। इसी के अंतर्गत आपको ये वाला क्वेश्चन कर सकते हैं या फिर ये दूसरा वाला क्वेश्चन आता है वो आप कर सकते हैं जो कि दस नंबर का है, जिसमें आता है कि मनुष्य उत्सव प्रिय होते हैं। उत्सवों का एकमात्र उद्देश्य आनंद प्राप्ति है। यह तो तभी सभी जानते हैं कि मनुष्य अपनी आवश्यकता की पूर्ति के लिए आजीवन प्रत्ययन करता रहता है, पर उस सुख और उत्सव के इस आनंद में बड़ा अंतर है। आवश्यकता अभाव उचित करती है, उससे यह स्पष्ट होता है कि हम में किसी बात की कमी है। मनुष्य जीवन ही ऐसा है कि वह किसी भी अवस्था में वह अनुभव नहीं कर सकता। अब उसके लिए कोई आवश्यकता नहीं रह गई है।
एक के बाद दूसरी वस्तु की चिंता उसे सताती ही रहती है, इसलिए किसी एक आवश्यकता की पूर्ति से उसे सुख होता है, वह अत्यंत क्षणिक होता है, क्योंकि तुरंत ही दूसरी आवश्यकता उपस्थित हो जाती है। उस समय हम किसी बात की आवश्यकता का अनुभव नहीं करते। यही नहीं, इस दिन हम अपने काम काज छोड़कर विशुद्ध आनंद की प्राप्ति करते हैं और यह आनंद जीवन का आनंद है, काम का नहीं। उस दिन हम अपनी सारी आवश्यकताओं को भूलकर केवल मनुष्यत्व का ख्याल करते हैं। उस दिन हम अपनी स्वार्थ चिंता छोड़ देते हैं, कर्तव्य भार की उपेक्षा कर देते हैं तथा गौरव और सम्मान को भूल जाते हैं। उस दिन हमें उच्छृंखलता आ जाती है, स्वच्छंदता आ जाती है और उस दिन हमारी दिनचर्या बिल्कुल नष्ट हो जाती है। तो इसके संदर्भ में आपका ये क्वेश्चन पूछा गया है कि आपको इस प्रश्न का उत्तर देना है जो कि दस अंकों का है, जिसमें पहला या दूसरा दो में से कोई एक क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना है। यहाँ पर ये प्रश्न श्रृंखला फिनिश होती है नेक्स्ट क्लास में, जो कि कल तेरह जनवरी है, जो कि U M P P S C mains का ये लास्ट पेपर रहेगा। इसके अंतर्गत अभी तक हमने आगे के चार जीएस पेपर को कंप्लीट कराया हुआ है। और भी इसी तरीके की वीडियो को देखने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को Share करें, चैनल को Subscribe करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।